Hello friends, welcome to sahosoft solutions. दोस्तों, जैसा कि इस सीरीज के पिछले वीडियो में हमने डेसिमल और परसेंट पाइप के बारे में देखा, बहुत ही इंपॉर्टेंट पाइप्स हैं। जब भी आपका अकाउंट से रिलेटेड काम करते हैं प्रोजेक्ट में तो आपको बहुत ही काम आता है। अगर आपने नहीं देखा है तो जरूर विजिट करिए। आज के वीडियो में हम देखेंगे करेंसी पाइप के बारे में। ये भी अकाउंट रिलेटेड प्रोजेक्ट में काम आने वाला है। करेंसी पाइप्स किस तरीके से अलग-अलग कंट्री के लिए अलग-अलग करेंसी कोड के साथ हम पाइप का यूज करते हैं, किस तरीके से किसी भी अ, अमाउंट में हम उस करेंसी का कोड लगाते हैं, जैसे रुपीज़ का साइन लगाना हो, डॉलर का साइन लगाना हो, पाउंड का साइन लगाना हो, कैसे लगाते हैं, क्या इसका फार्मूला होता है, क्या इसका रूल होता है, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और एग्जाम्पल करके देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, ताकि सबको देखने को मिले। तो चलिए देखते हैं। देखिए, हमने बात कर लिया इन सारे पाइप्स के बारे में और आज हम बात करेंगे करेंसी पाइप के बारे में। अगले वीडियो में हम डेट पाइप के बारे में बात करेंगे। करेंसी पाइप क्या होता है? देखिए, करेंसी पाइप करेंसी में कन्वर्ट करने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है, without changing the actual value. Actual value को हम एक्चुअल वैल्यू को चेंज किए बिना उसमें हम करेंसी पाइप को यूज करके उस करेंसी के कोड के अकॉर्डिंग उसमें हम उसका साइन यूज करते हैं, ठीक है। तो देखिए, ये आपका, आपका नंबर हो गया, पाइप हमने लगा दिया, यहाँ पर करेंसी मतलब करेंसी यूज करने के लिए हमने करेंसी पाइप लिखा। उसके बाद हम यहाँ पर करेंसी कोड, जैसे रुपीज़ का आईएनआर होता है, डॉलर का यूएसडी होता है, पाउंड का जीबीपी होता है, इस तरीके से करेंसी कोड हम यूज करते हैं। आप अलग-अलग कंट्री के लिए जब काम करेंगे तो आपको अलग-अलग कंट्री का जो करेंसी का कोड होता है वो आपको मिलेगा डॉक्यूमेंट में, आप उसको यूज करेंगे यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आपका सिंबल इन्फो दिया हुआ है कि अगर आप यूज करना चाहते हैं डिजिट इन्फो भी, डेसिमल भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आप डिजिट इन्फो यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने डेसिमल में आपको पैरामीटर सेट करके दिखाया था, डेसिमल में दिखाना है तो, लेकिन इसका जो प्लेस है पैरामीटर का तीसरे नंबर पर है, ठीक है, तीसरे नंबर पर, अगर दूसरे नंबर पर लिख देंगे तो काम नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर वन टू थ्री नंबर पर यूज करेंगे, तो दूसरे नंबर पर क्या यूज करेंगे, दूसरे नंबर पर सिंबल डिस्प्ले कराना है कि नहीं करना, ट्रू और फॉल्स के रूप में यूज करेंगे। थोड़ा सा लॉजिकल है, आपको थोड़ा सा समझना होगा, प्रैक्टिकल करेंगे तो आपको अच्छा समझ में आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ट्रू लिखेंगे तो साइन दिखेगा करेंसी का, अगर फॉल्स लिखेंगे तो साइन नहीं दिखेगा, बस लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। कैसे देख, देखते हैं अभी हम एग्जांपल करके। दूसरा चीज़ कि अगर आपने किसी भी आ, करेंसी के साथ का काम कर रहे हैं और करेंसी कोड आपने नहीं दिया तो बाय डिफ़ॉल्ट वो बाय डिफ़ॉल्ट करेंसी का जो कोड होगा यूएसडी में दिखाएगा, डॉलर में दिखाएगा, ठीक है। फोर्सली भी लिख सकते हैं यूएसडी को, और नहीं भी लिखेंगे तो डॉलर में दिखा देगा। तो चलिए एग्जाम्पल करके देखते हैं, तब आपका जो पिक्चर है बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। ये चलता हूँ आप लोग को प्रोजेक्ट में। ये वही प्रोजेक्ट है जहाँ पर हमने पिछले वीडियो में एग्जाम्पल करके देखा था डेसिमल और परसेंट के बारे में। यहाँ पर हम करेंसी पाइप का एग्जांपल करेंगे। देखिए जैसे मान लीजिए हमारे पास कोई वैल्यू है currency C U double R, इसमें मैंने ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी कर दिया, ठीक है। इसको अगर हम नॉर्मली बाइंड करते हैं तो क्या होगा, कॉपी किया हमने और यहाँ पर नॉर्मली बाइंड कर डबल करली ब्रैकेट के अंदर करेंसी को तो ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी दिखा देगा आपके ब्राउजर में। देखिए ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी जीरो नहीं दिखा रहा है, जीरो की कोई बात नहीं, ठीक है। लास्ट के डिजिट में जीरो जो होता है उसका कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, टू मतलब ट्वेंटी ही है, ठीक है। तो अगर हमने यहाँ पर यहाँ पर देखिए ट्वेंटी को दिखा रहा है, अगर इसको हमें करेंसी में दिखाना है, ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, लिखेंगे करेंसी, ठीक है। तो ये क्या होगा कि करेंसी में दिखाएगा बाय डिफ़ॉल्ट, यहाँ पर करेंसी का जो कोड दिखाएगा यूएसडी में दिखाएगा, डॉलर में। देखिए डॉलर में लगा दिया और यहाँ पर two point twelve point twenty भी लिखा हुआ गया। नॉर्मल डिजिट में आपका जीरो कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर इसको जीरो को लगा दिया क्योंकि आपने यहाँ पर पाइप अप्लाई कर दिया, डॉलर में लगा दिया। अगर आपने यहाँ पर बी आर टैग लगाकर इसको हमने कॉपी करके पेस्ट करके यहाँ पर हमने लिख दिया पैरामीटर और यहाँ पर यूएसडी, तो फिर भी ये यूएसडी में दिखाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट बॉली वैल्यू भी यूएसडी था, फिर भी यूएसडी में दिखा रहा है। अगर आपको इंडियन रुपीज़ का साइन लगाना है, ठीक है, तो आप यहाँ पर इंडियन रुपीज़ का करेंसी का कोड लिखेंगे आई एन आर, ठीक है, तो ये आपको रुपीज़ में दिखा देगा। देखिए रुपीज़ में दिखा रहा है, रुपीज़ का साइन लगा दिया। अगर आपको दिखाना है यहाँ पर जी बी पी लिखेंगे तो पाउंड में दिखा देगा, जी बी पी तो पाउंड में दिखा देगा। देखिए पाउंड में दिखा दिया, पाउंड का साइन लगा दिया। तो इस तरीके से आप यूज करेंगे। इसके साथ अगर आपको डिजिट इन्फो अप्लाई करना है तो देखिए डिजिट इन्फो अप्लाई करते टाइम ध्यान रखें कि अगर आपने यहीं पर दूसरे नंबर पर ही डिजिट इन्फो अप्लाई कर दिया, जैसे three dot two dot three dash four कर दिया आपने, तो एक ऐसा आउटपुट आएगा, आपको समझ में आएगा क्या आ रहा है, ठीक है। देखिए इस तरीके से आएगा, समझ में नहीं आ रहा है। तो ये तीसरे नंबर का पैरामीटर है, तो बीच में आपको यहाँ पर ट्रू या फॉल्स लिखेंगे। ट्रू लिखेंगे तो इसका साइन दिखेगा, जैसे हमने यहाँ पर आई एन आर लिख दिया तो इसका साइन दिखेगा, ठीक है, और डिजिट इन्फो भी अप्लाई हो गया। अगर आप फॉल्स लिख देंगे तो साइन नहीं दिखेगा और डिजिट इन्फो अप्लाई कर देगा। देखिए इस तरीके से आ गया। तो इस तमाम चीज़ें आपको ध्यान में रखना होगा जब भी आप करेंसी के साथ काम करेंगे। तो आई होप कि आप लोग को समझ में आ रहा है। इस रूल को अच्छे से समझिएगा तभी आपका और भी पिक्चर क्लियर होगा।
होगा।
फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन होगा तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करिए, हम आपके कमेंट का रिप्लाई करेंगे। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.